Hello friends, my name is Dharmendra Verma और आप देख रहे हैं Verma Technical Learning. आज का हमारा टॉपिक है आंगनबाड़ी सुपरवाइज़र के लिए क्वेश्चन है दोस्तों। इस वीडियो में मैं 20 क्वेश्चन कवर करने वाला हूं, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी पॉज मत कीजिएगा। अगर आप cgvyapam की तैयारी कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर ऑन कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, किशोर न्याय बालिकों की देखरेख और संरक्षण अधिनियम 2018 किस बालक को अनाथ समझा जाता है? ऑप्शन ए है जिसके जैविक या दैतिक माता-पिता नहीं है, ऑप्शन बी है जिसका विविध संरक्षण बालिका बालक की देखरेख करने का इच्छुक नहीं है, और ऑप्शन सी है इसका कोई विविध संरक्षण नहीं, और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सेलेक्ट कर लेंगे, इनमें से सभी को आ जाएगा। किशोर न्याय अधिनियम 2018 किस बालक को अनाथ समझा जाता है? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार लगा दोगे? जिसके वह जैविक या दैहिक माता-पिता नहीं है, और ऑप्शन बी है जिसका विविध संरक्षण बालक की देखरेख करने का इच्छुक नहीं है, और ऑप्शन सी है जिसका कोई विविध संरक्षण नहीं है। तो आंसर में क्या सही आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, इसमें से सभी को। अगला प्रश्न देखते हैं, भीख मांगने के लिए बालक का नियोजन किया जाना दंड दंडित है। ऑप्शन ए है धारा 75 के तहत, ऑप्शन बी है धारा 76 के तहत, और ऑप्शन सी है धारा 77 के तहत, और ऑप्शन डी है धारा 78 के तहत। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बी नंबर को आप लोग सेलेक्ट कर लेंगे, धारा 76 के तहत भीख मांगने के लिए बालक का नियोजन किया जाना दंडित है। तो ऑप्शन में आप लोग किसे टिक मार लगा दोगे? ऑप्शन नंबर बी को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजनांतर्गत पात्र हितग्राहियों के आवेदन के सॉफ्टवेयर में एंट्री किस स्तर पर किया जाता है? ऑप्शन ए है हितग्राही स्वयं द्वारा स्वयं, ऑप्शन बी है आंगनबाड़ी कार्यकर्ता स्तर पर, ऑप्शन सी है पर्यवेक्षक स्तर पर, और ऑप्शन डी है परियोजना स्तर पर। करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा डी नंबर को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, परियोजना स्तर पर। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजनांतर्गत पात्र हितग्राहियों के आवेदन की सॉफ्टवेयर में एंट्री किस स्तर पर किया जाना होता है? परियोजना स्तर पर। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर आएगा।
अगला क्वेश्चन, संस्कार अभियान अंतर्गत मोबाइल के माध्यम से प्रसारित किया जाता है। ऑप्शन ए है सगज ऑडियो संदेश, ऑप्शन बी है पहला कदम, ऑप्शन सी है चमकत गति चकमक गतिविधि और ऑप्शन डी है अरूक। करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा ए नंबर को आप लोग सेलेक्ट कर लेंगे, सगज ऑडियो संदेश। संस्कार अभियान अंतर्गत मोबाइल के माध्यम से प्रसारित किया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? सजज ऑडियो संदेश। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बालक की पहचान प्रकटन का प्रतिषेध किया गया है। ऑप्शन ए है धारा तिहत्तर के तहत, धारा चौहत्तर के तहत और ऑप्शन सी है धारा पचहत्तर के तहत और ऑप्शन डी है छिहत्तर के तहत। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, धारा चौहत्तर के तहत बालक की पहचान प्रकटन का प्रतिषेध किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, धारा चौहत्तर के तहत। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, प्रधानमंत्री मातृ वंदना अंतर्योजना प्रथम एवं द्वितीय किस्त की राशि प्राप्त करने हेतु हितग्राही को आधार नंबर प्रस्तुत करना। ऑप्शन ए है अनिवार्य है, ऑप्शन बी है अनिवार्य नहीं है, ऑप्शन सी है प्रथम किस्त हेतु अनिवार्य है, द्वितीय किस्त हेतु अनिवार्य है। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ रहा है? बी नंबर को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, अनिवार्य नहीं है। क्वेश्चन को एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना अंतर्गत प्रथम एवं द्वितीय किस्त की राशि प्राप्त करने के लिए हितग्राही को आधार नंबर प्रस्तुत करना अनिवार्य नहीं होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन, आंगनबाड़ी केंद्र के हितग्राहियों की जानकारी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता द्वारा दर्ज किए जाने हेतु भारत सरकार द्वारा कौन सा ऐप विकसित किया गया है? ऑप्शन ए है मेरा हेल्थ मेरा गरुड़ और ऑप्शन सी है पोषण ट्रैकर ऐप और ऑप्शन सी है डी है कोविन। करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा सी नंबर को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, पोषण ट्रैकर ऐप। आंगनबाड़ी केंद्र के हितग्राहियों की जानकारी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता द्वारा दर्ज किए जाने हेतु भारत सरकार द्वारा कौन सा ऐप विकसित किया गया है? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार लगा दोगे? ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा, Poshan tracker app. Option number C इसका करेक्ट आंसर आएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, संस्कार अभियान संस्कार अभियान अंतर्गत मोबाइल के माध्यम से प्रसारित किए जाने वाला राजग में प्रमुख रहता है, मुख्य है। ऑप्शन ए है पालकों के लिए संदेश, दूसरा है आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए, और ऑप्शन सी है बालकों के लिए बाल गीत के लिए संदेश, और ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। करेक्ट हमारा आंसर आ रहा है ए नंबर को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, पालकों के लिए संदेश। क्वेश्चन को एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूं क्योंकि इस क्वेश्चन को बार-बार पूछा गया है आंगनबाड़ी सुपरवाइजर भर्ती के लिए। संस्कार अभियान अंतर्गत मोबाइल के माध्यम से प्रसारित किए जाने वाला राज्य में मुख्य रहता है पालकों के लिए संदेश। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, छत्तीसगढ़ महिला कोष द्वारा संचालित सक्षम योजना की ब्याज दर छः प्रश्न पाँच प्रतिशत थी, वर्तमान में यह है तीन प्रतिशत।